तो राष्ट्रीय जनता दल जिला यूनिट कैमूर बहुत जोरदार प्रदर्शन किया रामगढ़ थाने के सामने, हजारों की तादाद में और दिन भर मीटिंग हुआ। लेकिन जो गूंगी बाहरी जो पटना में सरकार है उसके कान पे जू नहीं रेंगता। तेजस्वी जी ने तो 100 बार कहा कि किस तरीके से Bihar की सरकार में लूट तंत्र कायम है, अपराधी आ, मस्त हैं, राज्य का जो मुखिया ही अपराधियों के घर पे जाता हो उनसे मिलने के लिए, अब इससे बड़ा सबूत Bihar को क्या चाहिए? मैंने कोई वीडियो नहीं देखा कि वो वीडियो में क्या है, क्या बोला है, लेकिन जिसको जगदानंद सिंह ने दिखाया उस, उस, उसके गवाह तो हम लोग हैं।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
नमस्कार, Bharatlive देख रहे हैं आप। देखिए, विधानसभा चुनाव में अभी समय है, लेकिन लोकसभा चुनाव के दो तीन महीने बाद ही Bihar में बहुत उलटफेर हो रहा है। बीजेपी की तरफ से दिलीप जायसवाल राजस्व एवं भूमि सुधार के मंत्री हैं, उन्होंने कह दिया है कि अब पैंतालीस हजार से ज़्यादा गांवों में सर्वे होगा, जमीन सर्वे होगा। लेकिन इस जमीन सर्वे में बात बनती हुई नहीं दिखाई दे रही है। देखिए, हमारे साथ सांसद सुधाकर सिंह सर हैं, सर से बात करेंगे और भी काफ़ी मुद्दे हैं। पहले तो सर, आपके साथ अभी एक घटना जिस तरीके की हुई, थानेदार के साथ जो आपने एक फिर चिट्ठी लिखकर एक पत्र जारी किया, क्या हुआ था वो पूरा मामला?
उस वह भी जो मसला था, जो थानेदार से जो समस्या, वो भी किसानों से ही संबंधित सवाल था। तीन किसानों के घर पर सात सितंबर को रात में Bihar पुलिस का दरोगा गया वहाँ पर बिजली विभाग के ठेकेदार के साथ कि जब तक तुम लोग पैसा नहीं दोगे घूस में तब तक तुम लोग का पोल तार नहीं गड़ेगा, और जब आप गड़वा लीजिएगा किसी दूसरे तरीके से तो हम लोग उसको उखड़वा लेंगे। अब वो किसान भय से रात में तो मेरे पास नहीं आए, लेकिन सुबह आठ बजे मेरे दरवाजे पर आए तो मैंने दारोगा से इतना ही कहा कि आप किसानों के घर पर कोई वारंट या कोई कंप्लेन या कोई एफआईआर दर्ज था जो आप रात को साढ़े बारह बजे गए थे? और आरोप भी क्या था कि बिजली का तार पोल तभी गड़ेगा जब वो घूस के रूप में ठेकेदार को पैसा देंगे। आप इसी काम के लिए दारोगा बने हैं। तो दारोगा ने जो भी मेरे मुझसे अभद्र भाषा और व्यवहार किया उसकी चर्चा मैं न करूं। तो ये है पूरे राज्य की स्थिति। मैं उसके बाद एसपी और डीएसपी को बताया कि देखिए इस तरह की घटना हुई है रामगढ़ में। तो उस एसपी और डीएसपी ने क्या बात किया मुझे नहीं मालूम, दारोगा को समझाया या उसको और पुश किया ये समझ में नहीं आया। दिन के बारह बजे फिर उन तीन किसानों के घर पे चला गया और उन लोग को गिरफ्तार कर लिया। और जब दोबारा गया तो एक ठेकेदार साथ में नहीं था और ना एफआईआर की कॉपी थी।
किसानों के प्रतिरोध में वो तीनों किसान को छोड़ना पड़ा। ये हालत थी इस राज्य में जो हमने आ, लगातार जो हमारे पास जो सूचना आ रहे हैं और आपके पास भी आएंगे अब।
सर, आपने थानेदार को ऐसा कहा जाता है कि थानेदार ने कहा कि हम आप जैसे सांसद को जेब में रख के घूमते हैं, तो इस तरीके की बयानबाजी हो रही है और नीतीश सरकार अभी है, सुशासन की सरकार है, तो इस पे क्या लगता है आप लोग धरना प्रदर्शन?
मैं पहला पहला सांसद नहीं हूँ जिसको धमकी दी गई। इस Bihar में कई लोगों को धमकी दी गई, कई लोगों ने अखबारों मीडिया में अपनी बात को रखा, कुछ लोग नहीं रखा, लेकिन ये रोज हो रहा है। धरना प्रदर्शन का सवाल है तो राष्ट्रीय जनता दल जिला यूनिट कैमूर बहुत जोरदार प्रदर्शन किया रामगढ़ थाने के सामने, हजारों की तादाद में और दिन भर मीटिंग हुआ। लेकिन जो गूंगी बाहरी जो पटना में सरकार है उसके कान पे जू नहीं रेंगता।
सर, तेजस्वी यादव इसको लेकर कुछ आवाज नहीं उठाएंगे? इस तरीके का मनोबल बढ़ता, थानेदार का मनोबल नजर आ रहा है।
तेजस्वी जी तो उतनी बात कर रहे हैं, वो तो कह रहे हैं कि संगठित अपराध है। अब कितना बात तो कहें, रोज उनका हर दो से तीन दिन पर एक प्रेस रिलीज जाता है, कहाँ नहीं उठा रहे हैं। और इसी बात को जांचने के लिए, इसी बात को समझने के लिए वो ग्रामीण क्षेत्रों में यात्रा भी कर रहे हैं, रात रात भर दिन दिन भर यात्रा कर रहे हैं। तेजस्वी जी ने तो एक सौ बार कहा कि किस तरीके से Bihar की सरकार में लूट तंत्र कायम है, अपराधी आ, मस्त हैं और प्रशासन मिला हुआ है। राज्य का जो मुखिया ही अपराधियों के घर पे जाता हो उनसे मिलने के लिए, अब इससे बड़ा सबूत Bihar को क्या चाहिए?
सर, कल जिस तरीके से जगदानंद सिंह ने वो वीडियो दिखाया, तो आज अशोक चौधरी ने भी एक वीडियो जारी किया है, लालू यादव के गिड़गिड़ाने का, राबड़ी देवी भी हैं, तेजस्वी यादव भी है, तो इसको लेकर क्या कहिएगा? तुरंत उधर से जवाब आ जा रहा है।
मैंने कोई वीडियो नहीं देखा कि वो वीडियो में क्या है, क्या बोला है, लेकिन जिसको जगदानंद सिंह ने दिखाया उस, उस, उसके गवाह तो हम लोग हैं कि जब सरकार गिरी, नीतीश कुमार इस्तीफा देने से पहले वो हमारे पार्टी के मुख्यालय में आते हैं और हमारे विधायक दल के बैठक में आप हा, हाथ जोड़कर माफ़ी मांगते हो तो वीडियो है, वो तो पब्लिक वीडियो है। अब बाकी दूसरा क्या वीडियो दिखाए हैं मैं देखा नहीं हूँ।
सर, अब जमीन सर्वे का जिस तरीके से आपने वीडियो जारी किया है, इसमें घूस लिया जा रहा है, लेकिन दिलीप जायसवाल तो ये कहते हैं कि ऐसे माफियाओं को उल्टा लटकाया जाएगा। आप कैसे ये वीडियो जारी कर रहे हैं और क्या बोल रहे हैं?
सवाल ये है कि मैं वीडियो जारी कर रहा हूँ पैसा वसूलते लोगों का, अधिकारियों कर्मचारियों का। अभी दूसरा वीडियो भी मैंने रिलीज किया है दुर्गावती का, और भी वीडियो आ रहे हैं मेरे पास। तो कौन कार्रवाई किया पूरे Bihar में?
सर,
कहीं कोई कार्रवाई हो तो बताए।
सर लेकिन अब भाजपा बोलेगी अरे ये लोग तो आरजेडी के ही लोग हैं जो लोग पैसा निकाल रहे हैं, ये हमारे लोग तो हैं ही नहीं।
पैसा निकाल रहे हैं कि पैसा दे रहे हैं?
लेने वाला सरकार का अधिकारी है ना, वो किस पार्टी के कार्यकर्ता से ले रहा है। ऐसा तो नहीं बोर्ड लगाया है कि भाजपा वालों से मैं पैसा नहीं लूँगा, राजद वालों से लूँगा। अगर कोई बोर्ड हो तो दिखाए लोग। और राजद वालों से क्यों पैसा लिया जाएगा? इसलिए कि हम विरोध में सरकार का, इसलिए हमारे कार्यकर्ताओं से, हमारे मतदाताओं से पैसा वसूली होगा। हालांकि मैं आज तक देखा हूँ भ्रष्टाचार के मामले में भ्रष्टाचारी वो निरपेक्ष होता है, वो सबसे पैसा वसूलता है।
सर एक आखिरी सवाल करूंगी, अशोक चौधरी का एक बयान था बीते दिनों कि राजद के काफ़ी लोग मेरे संपर्क में और जल्द ही भगदड़ मचने वाली है, श्याम रजक की ज्वाइनिंग के बाद ये बयान आया था, कैसे देख रहे हैं सर इसको?
राजनीति में चंद लोग उछल कूद करते रहते हैं, इस पार्टी से उस पार्टी, उस पार्टी से इस पार्टी में आते रहते हैं, ये कोई मायने नहीं रखता। जहाँ तक नेतृत्व का सवाल है, अब रिटायर होने वाले हैं नीतीश कुमार, Bihar में सबको मालूम है, मानसिक रूप से रिटायर हो चुके हैं। अब शारीरिक रूप से अभी थोड़ा बहुत चल फिर लेते हैं पुतला जैसा, कोई उसमें बॉडी लैंग्वेज नहीं होता, इसीलिए प्रशासन में कोई भय नहीं है। और इस तरह से वो घूमते रहते हैं पुतला जैसा। उनके पीछे जो लग, ल, ल, चलाने वाले लोग कुछ चंद्र नौकरशाह और चंद्र नेता जो भ्रष्ट लोग हैं उनको चला रहे हैं। तो अब ये आखिरी घड़ी है उनकी राजनीति का, कितना दिन चलते हैं देखा जाए।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद सर। देखिए हमारे साथ सांसद थे सुधाकर सर थे और तमाम मुद्दों पर हमने चर्चा की, जमीन सर्वे को लेकर, अशोक चौधरी के बयान को लेकर और जो भी मुद्दे थे उस पर हमने बात की। फिलहाल इस खबर में इतना ही। जुड़े अपने चैनल के साथ, अपनी राय रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।